नमस्कार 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 दोस्तों, मैं Niklesh Jain Hindi chess base India channel पर आप सभी का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, एक बार मिखाइल ताल से किसी जर्नलिस्ट ने पूछा कि आपके लाइफ का बेस्ट गेम बताइए, तो ताल ने कहा जब तक जिंदा हूं तब तक तो नहीं बता सकता, क्योंकि ताल ये मानते थे कि उनका बेस्ट गेम अभी भी आना बाकी है। खैर, ताल को जानने वाले, पूजने वाले मैं कहूँगा कि पूरी दुनिया में हैं, लेकिन भारत में तो बहुत ज़्यादा उनके प्रशंसक हैं। हम समय समय पर उनके गेम जो है आप तक लेकर के आते रहते हैं। तो आज का मैं गेम लेकर के आया हूँ, ये जब वो वर्ल्ड चैंपियन बनने वाले थे उससे पहले ज्यूरिच इंटरनेशनल में उन्होंने मैच खेला था, Mikhail Tal versus Donner Jan Hein, जो कि डच चैंपियन रहे हैं तीन बार के, नीदरलैंड के ग्रैंड मास्टर थे। तो उनके खिलाफ ये मैच है। ये मैच खास इसीलिए है कि अधिकतर लोगों को लगता है कि मिखाइल ताल मतलब आए और जादू कर दिया उन्होंने, बोर्ड पर सेक्रीफाइस मारे, मैच जीते और चले गए। जी हाँ, ऐसा हमेशा नहीं होता था। और अगर जब भी ये होता था उसके पीछे मिखाइल की समझ होती थी। मिखाइल ताल जिस तरह से अपने पीसेस को डेवलप करते थे, जिस तरह से अपने राजा को सुरक्षित रखते थे, जिस तरह से अपोनेंट को काउंटर प्ले नहीं देते थे, और जिस तरह से अपने मोहरों के बीच में तालमेल रखते हुए अपने लिए एक बोर्ड पे कहाँ पे प्ले है इसको ढूंढ पाते थे, ये जो काबिलियत थी सारी कमाल की थी। और ये सब मिला करके जब उनका कॉम्बिनेशन पावर आप मिलाते हो तब असली मिखाइल ताल को आप समझ पाते हो। तो ताल काले मोहरों से खेल रहे थे इस मैच को, तो हम बोर्ड को भी जो है उसी तरह से स्विच कर देते हैं। D four, knight F six, C four, यहाँ पे ताल खेलते हैं C five, D five, E six, knight C three, E D five, C D five, D six. तो बेनोनी यहाँ पर जो है मिखाइल ताल खेल रहे थे। नाइट एफ थ्री, तो खेलते हैं जी सिक्स, ई फोर आता है, अपोनेंट सेंटर से स्पेस लेने की कोशिश करता है। तो ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें कि सामने वाला जो है वो बोर्ड पे स्पेस गेन करने की कोशिश करता है, और हमेशा ई फाइव जो है वो एक ट्रिगर पॉइंट रहता है बेनोनी में। अगर वाइट इसको ले आए टाइमली तो बहुत कुछ हो सकता है, क्योंकि ऐसे में उसका जो है एफ फाइव ओपन हो जाता है, पूरा गेम एक्टिव हो जाता है। और ब्लैक के लिए जो है हमेशा क्वीन साइड का प्ले जो है वो एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आगे देखते हैं, bishop G seven, bishop D three यहाँ पर वाइट ने खेला, ताल कैसल करते हैं और यहाँ पर डोनर भी कैसल करते हैं। तो आप देखिए कि चाहे आप कितने भी बड़े प्लेयर हो, चाहे आप कितने भी अटैकिंग प्लेयर हो, मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि आपके पीसेस डेवलप होने चाहिए और वो खेलने चाहिए। जब तक आपके मोहरे नहीं खेल रहे हैं तब तक आप सिर्फ एक या दो मोहरों के दम पर किसी पर अटैक नहीं कर सकते। ए सिक्स किया ताल ने अपनी तैयारी दिखाई कि भाई मैं तो तैयार हूँ क्वीन साइड से अटैक करने के लिए। यहाँ पर ए फोर खेलते हैं और बी फाइव को स्टॉप करते हैं, और यहाँ पर करंटली जो है इस डी थ्री, भले ये बैड बिशप है लेकिन इसकी वजह से एक अच्छा खासा कंट्रोल जो है मिखाइल ताल को यहाँ पर लाइट स्क्वायर पर कुछ भी अटैक करने से रोकता है। ओके, ताल खेलते हैं बिशप जी फोर, अपोनेंट खेलते हैं एच थ्री, और ताल यहाँ पर अपना ये बिशप जो है दे देते हैं, bishop F three, queen F three, knight B D seven. अभी ई फाइव पे नाइट ई फाइव आ रहा था। यहाँ पर जवाब देते हैं बिशप एफ फोर, Donner और अब मिखाइल ताल खेलते हैं क्वीन सी सेवन और ई फाइव को आने से रोकते हैं। ठीक है, अपोनेंट हटता है queen E two. Now idea सिर्फ क्वीन को हटना बस नहीं है, जरूरत पड़ने पर इस बिशप को पीछे खींचना है और एफ फोर खेलना है एक प्रकार से। और ये सब जो मेन आइडिया है ये जो व्हाइट के हैं। अब यहाँ पर ताल खेलते हैं रुक ई एट और ई फोर के पॉन पे प्रेशर डालना जो है वो यहाँ पे शुरू कर देते हैं। अब तो अपोनेंट पहले खेलते हैं बिशप एच टू ताकि एफ फोर जो है वो आ सके, और अब रुक सी रुके सी एट लेकर के आते हैं मिखाइल ताल। तो देखिए अभी तक उन्होंने कोई आक्रमण नहीं किया है, लेकिन सारे मोहरों को गेम में लेकर के आए हैं। व्हाइट के भी सारे मोहरे गेम में नहीं आए, अगर आप ध्यान दीजिएगा तो व्हाइट के कई पीसेस बार बार गेम में खेले हैं। बिशप एफ फोर आता है, बिशप एच टू जाता है, क्वीन एफ थ्री आता है, क्वीन ई टू जाता है, मतलब एक ही मोहरे दो दो बार खेल रहे हैं। जबकि आप ताल के मोहरों के बारे में बात करें तो अभी तक ताल ने ऐसा कोई भी मोहरा नहीं खेला है जिसको उन्होंने दो बार खेला हो, तो सारे मोहरे उन्होंने बोर्ड पर एक बार खेले। तो ये एक बड़ा संतुलन गैप है दोनों खिलाड़ियों के बीच। अब सामने वाला जो है बिशप सी फोर खेलता है और अपने बिशप को बेटर करने की कोशिश करता है। और यहाँ पर आप देखिए कि ये बिशप दो बार खेल गया, ये क्वीन दो बार खेल गया, और अब ये बिशप भी दो बार खेल रहा है। तो अब यही ताल और उनके अपोनेंट के बीच में डिफरेंस है। और आप मिखाइल ताल खेलते हैं, डेफिनेटली अब अपने किसी मोहरे को तो दो बार खेलेंगे क्योंकि उनके तो सारे मोहरे खेल रहे हैं। नाइट ई फाइव आइडिया यहाँ पर जो है ताल का कि उनको इस लाइट कलर के बिशप को जो है वो एलिमिनेट करना है, बोर्ड से बाहर भेजना है। यहाँ पर जरूरत पड़ने पर बिशप इंटू ई फाइव भी मारा जा सकता था, लेकिन बिशप ई फाइव और रुक ई फाइव जो है ये ब्लैक को फेवर करता है पोजीशन में। ठीक है, तो उन्होंने किया एफ फोर, यहाँ पर नाइट सी फोर, रुको इन सी फोर। देखने में ऐसा लगता है कि ठीक है आपने अपना लाइट कलर का बिशप जो बैड बिशप था वो दे दिया एक अच्छे नाइट से, जो कि एक अच्छा डिसीजन दिखता है। लेकिन इसके बाद बोर्ड पर मिखाइल ताल जिस तरह से चेस खेलते हैं वो कमाल है। सबसे पहले खेल ताल नाइट डी सेवन खेलते हैं। अब आपको लगेगा कि ये नाइट डी सेवन से कहाँ जाने वाला है, आपको शायद लगे कि आइडिया बी सिक्स हो, नहीं, ताल के दिमाग में वो आइडिया बिल्कुल नहीं था। सबसे पहले तो उन्होंने इस बिशप को खोला और ये नाइट कहाँ से खेलेगा ये आपको दिखेगा, और यहीं से आपको डिफरेंस दिखेगा दोनों प्लेयर के गेम के बीच में जो लेवल दिख रहा है। रुक एफ ई वन आते हैं, वो ई फोर को सपोर्ट लगाते हैं। ठीक है, अब मिखाइल ताल खेलते हैं क्वीन बी सिक्स, नजर रखते हैं बी टू के पॉन पर। अगर आप बी थ्री वगैरह कर भी दो तो आप देखो कि प्रॉब्लम है इस डायगोनल पे, क्वीन बी फोर आ रहा है और उसके बाद नाइट बी सिक्स आ सकता है, बी फाइव आ सकता है। तो अपोनेंट ने पहले से ही रुक, रुके बी वन कर दिया और उस डायगोनल को फ्री करने की कोशिश की। अब ताल की अगली चाल आती है क्वीन बी फोर, और अब यहाँ पर क्वीन को सपोर्ट लगाने के तो कोई है नहीं, तो क्वीन आपको हटना पड़ेगा। क्वीन उन्होंने हटा एफ वन और नाउ नेक्स्ट मूव आता है सी फोर। तो अब आप देखिए लगातार पिछली जो दो तीन चालें हुई हैं, ताल का बिशप इंप्रूव हो गया, ताल का क्वीन इंप्रूव हो गया, प्रेशर डाल रहा है, और नाइट के लिए सी फाइव जैसा बेहतरीन स्क्वायर जो है वो खुल गया है क्योंकि आपने जगह बना ली है पॉन को आगे बढ़ करके। तो पूरा प्लान था मिखाइल ताल का। इन्होंने रुक ई टू खेला, बी टू को सपोर्ट किया ताकि कि बी वन वाला रुक जो है उसको फ्री कर लें। तो अब ताल खेलते हैं बी फाइव, एक्सचेंज होता है, और यहाँ पे E5 जो है वो सबसे इंटरेस्टिंग मूव हो सकता था कि आप एक्सचेंज करिए, पॉन सेक्रीफाइस करिए, इसमें खेलिए, थोड़ी सी एक्टिविटी मिलेगी इसमें वाइट पे, ज़्यादा बेहतर था। लेकिन उन्होंने खेला किंग एच वन, किंग को हट गए ताकि क्वीन सी फाइव वगैरह से कोई चेक वैक नहीं आए। और अब मिखाइल ताल खेलते हैं bishop into C three, pawn into C three, queen C three, ये पॉन लेते हैं, बी फाइव का पॉन दे देते हैं। देखने में ऐसा लगता है कि इतना अच्छा बिशप खेल रहा था, बिशप दे दिया, लेकिन क्यों? क्योंकि मिखाइल ताल को साफ दिख गया था कि ये जो तालमेल है इन मोहरों के बीच में वाइट का, ये बहुत ख़राब हो रहा है और, और आने वाली कुछ चालों में खेल जो है वो ब्लैक के लिए कितना फेवरेबल होने वाला है। उन्होंने खेला क्वीन डी थ्री, अब थ्रेट था रुक इंटू ई फोर, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हो ये रुक ऑलमोस्ट पिन है क्योंकि आप ये जो क्वीन जो है वो हैंगिंग है पीछे, सी थ्री सी टू का थ्रेट आ रहा है। तो यहाँ पर उन्होंने क्वीन ई वन खेला उस थ्रेट को बचने के लिए, but now C three pawn बढ़ता है, रुक बी वन वापस जाना पड़ा, एंड देन आता है नाइट सी फाइव, और यहाँ पर अपोनेंट ने रिजाइन कर दिया क्योंकि ई सी टू नहीं रुक रहा है, नाइट ई फोर नहीं रुक रहा है, रुक ई फोर नहीं रुक रहा है, तो पॉन लगातार बोर्ड पर जाने वाले हैं। ई फोर जाएगा तो फिर डी फाइव भी जाएगा और ब्लैक के पीसेस ऑलरेडी बहुत अच्छा हो सकते हैं। मतलब मैक्सिमम इस पोजीशन पे अगर वो मान लीजिए knight C one knight C five खेला है, क्वीन डी वन खेल दें तो यहाँ पे रुक इंटू ई फोर आ सकता है। ये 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 भी एक ऑप्शन है। यहाँ पर आप क्वीन डी थ्री मारेंगे तो नाइट डी थ्री यहाँ पर है और रुक इंटू ई फोर पे सी टू का मूव जो है वो बहुत ही डेंजरस हो रहा था, तो ये पूरा थ्रेट था उनका। तो नाइट सी वन, और अगर आप यहाँ पर मान लीजिए कि क्वीन डी वन कुछ एक्सचेंज के लिए रखते हैं तो आप देखेंगे यहाँ पर कि इवन एक्सचेंज के बाद सी टू का जो है वो थ्रेट बहुत डेंजरस है। सो सो ये पोजीशन अल्टीमेटली जो है इतनी डेंजरस होकर इवन इवन डायरेक्ट भी सी टू यहाँ पर जो है वो बोर्ड पर आ जाएगा, तो वो भी एक प्रॉब्लम था आई थिंक. सो ओवरऑल इस गेम पे जब इन्होंने खेला rook B one, knight C five और उसके बाद इन्होंने कर दिया रिज़ाइन क्योंकि गेम में ज़्यादा कुछ खेलने के लिए यहाँ पर बचा नहीं था। सी टू एक्चुअली में रुक नहीं रहा है और अगर आप क्वीन एक्सचेंज करने के लिए रखते भी हैं सामने तो क्वीन एक्सचेंज और रुक ई फोर, अगर यहाँ यहाँ पे क्वीन ऐसा भी रखा जाए मेरे ख्याल से टेक टेक टेक, तो ये भी जो है एक तरह से विनिंग ही पोजीशन है बिकॉज आप एक्सचेंज करेंगे तो ये नाइट, ये पॉन बहुत डेंजरस जो है वो बोर्ड पर होने वाला है। तो बढ़िया जीत यहाँ पर दर्ज करी मिखाइल ताल ने और एक बार फिर से उन्होंने दिखाया कि कैसे उनकी समझ है, किस तरह से वो मोहरों को जो है वो गेम में लेकर के आते हैं और कमाल की है जीत। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा, पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखते रहिए ChessBase India, ChessBase India के लिए मैं niklesh Jain, जय हिंद दोस्तों।